Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे chapter 6 integers. तो पहला ही टॉपिक है कि what are integers. Integers actually होते क्या हैं। अभी तक आपने दो तरह के नंबर्स सीख चुके हैं, नेचुरल नंबर और होल नंबर्स। नेचुरल नंबर्स को हम काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, जहां से गिनती शुरू होती है, जैसे कि 1 2 3 4 and so on. Whole numbers zero से स्टार्ट होते हैं, क्योंकि होल का मतलब होता है सारे सारे नंबर्स। अब सबसे छोटा नंबर तो जीरो ही हो गया ना, जीरो के बाद 1 2 3 4 एंड सो ऑन। तो ये जीरो और जीरो के बाद ये नेचुरल नंबर्स, ये सारे मिलके होल नंबर्स हो जाते हैं। होल नंबर और नेचुरल नंबर में बस इतना ही डिफरेंस है कि नेचुरल नंबर 1 से स्टार्ट होता है और होल नंबर 0 से स्टार्ट होते हैं। अब ये दो तरह के नंबर तो आपको पता है। अगर इन नंबर्स के अंदर हम माइनस साइन लगा देते हैं, जैसे कि ये 1 है, minus one, minus two, minus three और ऐसे ही, मतलब माइनस के नंबर्स जहां तक भी ये जा रहे हो, साइन हम नेगेटिव लगा दें और ये ज़ीरो भी हो, और ये जो प्लस के नंबर है 1 2 3 4, यानी 0 1 2 3 4, ये तो आपको पता है। लेकिन अगर ये जो नंबर्स है नेचुरल नंबर, इनमें हम माइनस का साइन लगा दें तो ये नेगेटिव नंबर्स बोले जाते हैं। और सारे के सारे नेगेटिव नंबर्स, सारे पॉजिटिव नंबर्स और ये जो ज़ीरो है, यही मिलके पूरा का पूरा integers बोला जाता है। तो ये होते हैं integers. Integers में माइनस का साइन भी होता है। कोई माइनस का नंबर है या कोई प्लस का नंबर है या ज़ीरो। ज़ीरो को मैं अलग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ज़ीरो ना तो माइनस का होता है ना ये प्लस का होता है, ज़ीरो का कोई साइन नहीं होता। ये होते हैं integers. अब integers को नंबर लाइन के ऊपर कैसे दिखाते हैं, ये आपका सेकंड टॉपिक है, showing integers on a number line. Number line के ऊपर integers को दिखाने का तरीका ये है, ये आपकी एक नंबर लाइन है, इक्वल डिस्टेंस के ऊपर यहाँ मैंने पॉइंट्स मार्क किए हुए हैं। जब आप बनाते हैं नंबर लाइन तो ये जो गैप है ये बराबर होना चाहिए, और इसमें यहाँ पे कहीं पे मैं ज़ीरो लिख लेता हूँ। अब ये ज़ीरो हो गया, लेट सपोज कि सेंटर है, ज़ीरो से राइट की तरफ नंबर शुरू होते हैं प्लस के नंबर लिखना, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 एंड सो ऑन। ये कभी ख़त्म तो होंगे नहीं गिनती के नंबर्स। तो ज़ीरो से राइट में जो जाते हैं वो पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, और ज़ीरो में से ही लेफ्ट की तरफ नंबर्स निकलना शुरू होते हैं वो नेगेटिव होते हैं। और शुरुआत 1 से ही होगी, ज़ीरो के बाद minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six and so on. ये नंबर लाइन के ऊपर इस तरह से दिखाए जाते हैं integers. याद रखने की बात कि ज़ीरो बीच में होता है, राइट में होते हैं पॉजिटिव नंबर्स और लेफ्ट में होते हैं नेगेटिव नंबर्स, और ज़ीरो के पास से ही 1 लिखना शुरू करते हैं, पॉजिटिव के लिए भी और नेगेटिव के लिए भी।
अब इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है ग्रेटर और लेसर, यानी कोई integers आपको दे रखे हों, कोई दो integers आपको दे रखे हों, तो कैसे पता चलाओगे कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। एक एग्जाम्पल से देखिए, सबसे आसान एग्जाम्पल, ये नंबर है सिक्स और ये नंबर है थ्री। आपसे पूछा कि कौन बड़ा है, तो ये तो फर्स्ट क्लास का बच्चा भी बता देगा कि सिक्स बड़ा है। ये दोनों पॉजिटिव नंबर्स हैं। नंबर लाइन के ऊपर आप देखिए, यहाँ पे सिक्स है और यहाँ पे थ्री है, तो सिक्स बड़ा है, तो जो बड़ा नंबर है ना वो राइट में होता है। ये बात इसमें आपको ध्यान रखनी है। नंबर लाइन के ऊपर जो नंबर राइट के अंदर पड़ता है वो बड़ा होता है, ये एक बिल्कुल पक्का रूल है। एक और एग्जाम्पल देखिए, लेट्स सपोज जीरो है और फाइव है। जीरो और फाइव में कौन बड़ा है? ऑफ कोर्स फाइव बड़ा है, तो फाइव की तरफ बड़े का निशान लगा देंगे। नंबर लाइन पे देखोगे तो फाइव और जीरो, इन दोनों नंबरों के अंदर जो फाइव है ये राइट की तरफ पड़ रहा है और जीरो लेफ्ट की तरफ है। जो राइट में होता है वो बड़ा होता है। अब एक एग्जाम्पल मैं नेगेटिव का नंबर का ले लेता हूँ, जैसे कि माइनस थ्री और माइनस सेवन। अब इनमें कौन बड़ा है? नंबर लाइन के ऊपर देखते हैं, यहाँ पे माइनस सिक्स तक लिखा है मैंने, माइनस सेवन भी लिख लेते हैं। ये माइनस सेवन है और ये माइनस थ्री है, इन दोनों में राइट में माइनस थ्री है, क्योंकि माइनस सेवन लेफ्ट साइड में पड़ रहा है और माइनस थ्री राइट साइड में पड़ रहा है, तो जो माइनस थ्री है ना ये बड़ा माना जाएगा। तो आप इससे एक बात सीख गए होंगे कि जो पॉजिटिव नंबर होते हैं ना वो जो बड़ा होता है वो ही बड़ा माना जाता है। लेकिन अगर नंबर्स नेगेटिव हो दोनों, तो जो नंबर छोटा होता है, यानी कि जिस नंबर की जो वैल्यू है, जैसे कि ये थ्री है ना और ये सेवन है, तो जो थ्री है ये छोटा है, तो नेगेटिव का छोटा नंबर बड़ा माना जाता है। ये इसका जस्ट उल्टा होता है, इसमें कोई समझने में कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। एक एग्जाम्पल और देखते हैं, जैसे कि ज़ीरो है और माइनस का फोर है, अब इनमें कौन बड़ा होगा? देख लीजिए, ज़ीरो ये रहा, माइनस फोर ये रहा, इनको कंपेयर कीजिए, ज़ीरो आपका राइट में पड़ेगा और लेफ्ट में माइनस फोर है, तो जो राइट में है ना वो बड़ा होगा, तो ज़ीरो बड़ा है। इट मीन्स नेगेटिव का कोई भी नंबर हो, ज़ीरो तो उससे बड़ा होता है, क्योंकि ज़ीरो हर नेगेटिव नंबर के राइट में आएगा। तो ग्रेटर और लेसर पता करना इतना आसान होता है। दो चीज़ें बिल्कुल जो आपको ध्यान में रखनी है वो इतना है कि पॉजिटिव नंबर तो जो बड़ा होता है वही बड़ा होता है, लेकिन अगर नंबर नेगेटिव के हैं ना दोनों, तो जो छोटा नंबर होता है ना उसकी वैल्यू बड़ी होती है। अब एक एग्जाम्पल ऐसा ले लेते हैं जहां पे एक नंबर पॉजिटिव हो और एक नंबर नेगेटिव हो, वन माइनस थ्री। अब इनमें कौन बड़ा है? ये वन जो है ये पॉजिटिव नंबर है और ये जो माइनस थ्री है ये नेगेटिव नंबर है। इन दोनों की पोजीशन देखिए, जो वन है ना ये राइट में पड़ रहा है, तो ये बड़ा है। इट मीन्स पॉजिटिव नंबर कितना भी छोटा हो वो नेगेटिव नंबर से बड़ा ही होता है, क्योंकि नंबर लाइन के ऊपर वो राइट में लाई करता है। इतनी सिंपल सी बात है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है addition of integers using number line. Number line का यूज करके integers को कैसे ऐड किया जाता है। तो मैंने एक नंबर लाइन बना ली है, ये zero one two three four and so on, right में नंबर्स हैं पॉजिटिव के, minus one minus two minus three and so on, left में नंबर्स हैं। नंबर लाइन मैंने ऑलरेडी बना ली है, एक दो एग्जांपल से समझाता हूँ एडिशन के। तो एडिशन के अंदर क्या होगा, आपको लैंग्वेज में लिखा होगा मोर देन। मोर देन का मतलब है उससे ज़्यादा। कोई नंबर दे देगा, उससे कहेगा इससे ज़्यादा बताइए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे थ्री मोर देन टू, यानी दो से तीन ज़्यादा। अब दो से तीन ज़्यादा तो आप उंगलियों पे भी बता सकते हैं। दो से तीन ज़्यादा क्या होंगे, दो में तीन जोड़ देंगे तो पाँच होंगे। इसी चीज़ को नंबर लाइन के ऊपर कैसे दिखाओगे आप कि पहले तो आप दो पे जाओगे, ये प्लस का टू है ना, ध्यान देना, साइन का भी ध्यान देना है, ये टू है। अब इससे तीन ज़्यादा, ज़्यादा का मतलब है बड़ा, अब जो बड़ा होगा वो राइट में होगा, तो आप राइट राइट के अंदर तीन स्टेप्स काउंट करके ऐसे जंप करोगे, वन टू थ्री, आप पहुंच गए फाइव पे। देखिए आपका आंसर फाइव ही तो है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक नेगेटिव का एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे two more than minus five, minus five से दो ज़्यादा, तो पहले तो माइनस फाइव पे पहुंचिए, ये रहा माइनस फाइव। अब दो ज़्यादा है ना, मोर, ज़्यादा का मतलब है बड़ा, और बड़ा होता है राइट साइड में, तो राइट में आपको दो जंप लेने हैं, एक और ये दो, तो आपका आंसर हो गया माइनस थ्री। तो बस एडिशन इतना सिंपल होता है कि जब आपको लिखा हो थ्री मोर देन टू, यानी कितना ज़्यादा, तो पहले तो उस नंबर पे पहुंचिए जिससे वो पूछ रहा है कि किससे ज़्यादा, और फिर जितना ज़्यादा है उतना आप राइट में स्टेप ले लीजिए। तो ये तो हो गया लैंग्वेज में। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है जैसे कि माइनस थ्री प्लस फोर, ये भी हो सकता है। इसका मतलब है माइनस थ्री प्लस फोर का मतलब माइनस थ्री में चार जोड़ने हैं, जब चार जोड़ेंगे तो चार ज़्यादा ही तो हो जाएंगे, तो पहले तो माइनस थ्री पे पहुंचेंगे, फिर प्लस फोर है, प्लस फोर का मतलब है राइट में चलेंगे, एक दो तीन चार, तो इसका आंसर आ गया वन। तो एडिशन इस तरह से की जाती है नंबर लाइन को यूज करके। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है subtraction. Subtraction of integers using number line. ये भी सेम टू सेम इसी तरह से होगा, इसमें बस उल्टा चलेंगे क्योंकि सब्ट्रैक्शन के अंदर नंबर छोटा हो जाएगा। एक एग्जाम्पल देखिए, और इसमें जो लैंग्वेज आएगी ना वो होगी लेस देन। ऐसा कुछ क्वेश्चन होगा जिसमें लेस देन लिखा होगा, यानी कि उससे छोटा बताइए। एक एग्जाम्पल देखिए, टू लेस देन फाइव, फाइव से दो छोटा। अब फाइव से दो छोटा होता है तीन, हमको पता है, उंगलियों पे पता चल गया। करेंगे कैसे लाइन के ऊपर, लेस देन फाइव, फाइव से छोटा पूछे ना तो पहले तो फाइव पे जाएंगे, और कितना छोटा, दो छोटा, और छोटा होता है लेफ्ट साइड में, तो हम लेफ्ट में जंप लेंगे एक और ये दो, देखिए तीन पे पहुंच गए ना। एक नेगेटिव का एग्जांपल ले लेते हैं, Four less than minus two, minus two से चार कम, लेस से लेस का मतलब चार कम, तो माइनस टू पे पहुंचिए पहले, ये रहा माइनस टू। अब चार कम तो चार स्टेप बैक ले लीजिए, एक दो तीन चार, तो पहुंच गए माइनस सिक्स पे। बस इतना सा सिंपल है ये। अब इसका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, ये तो लैंग्वेज में आ गया, इतना लेस इतना लेस, ऐसे भी आ सकता है क्वेश्चन फॉर्म में, जैसे कि माइनस थ्री और माइनस टू। इसका मतलब है माइनस थ्री में से आपको माइनस टू करना है, तो पहले तो पहुंचिए माइनस थ्री पे, ये रहा माइनस थ्री। अब क्योंकि माइनस टू करना है तो बैक चलिए दो स्टेप, एक स्टेप और ये दो स्टेप, तो पहुंच गए माइनस फाइव। तो इस तरह से सब्ट्रैक्शन की जाती है नंबर लाइन को यूज करके। चलिए इसके बाद है जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये है addition and subtraction of integers. अब ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन जो है विदाउट नंबर लाइन है, ये लास्ट टॉपिक है आपके इस चैप्टर के introduction का और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप ध्यान से देखना। इसमें कुछ रूल्स होते हैं, पहले वो रूल्स को ध्यान से समझिए। प्लस और प्लस, प्लस प्लस बन जाता है प्लस, यानी कि एडिशन। अगर आपके पास कोई दो integers हैं, जैसे कि सिक्स है, प्लस है और ये थ्री है, तो ये दोनों प्लस के हैं ना, इसमें कुछ नहीं लग रहा तो प्लस का है, तो प्लस और प्लस दोनों ही नंबर प्लस के हैं, तो प्लस प्लस हो जाएगा प्लस, यानी कि ये ऐड हो जाएंगे। तो सिक्स में थ्री जोड़ेंगे तो नाइन आ गया। और जो साइन होगा ना यहाँ पे, साइन वही आएगा जिसके ये दोनों नंबर्स हैं, ये दोनों प्लस प्लस के ही हैं तो प्लस का ही नाइन आएगा, प्लस लगाने की जरूरत होती नहीं है। ये पहली बात। दूसरी चीज, माइनस माइनस ये भी प्लस होता है, यानी कि ऐड। एक एग्जांपल देखिए, इसी में ले लीजिए, माइनस सिक्स और माइनस थ्री, ये दोनों नंबर्स माइनस के हैं, तो माइनस माइनस ऐड हो जाते हैं क्योंकि एक जैसे है ना, माइनस समझ लीजिए जैसे कि बुरे लोग हैं, छह बुरे लोग और तीन बुरे लोग, तो ये जुड़ जाएंगे नौ बुरे लोग। और साइन किसका लगेगा? साइन वो लगेगा जो ये है, दोनों ही माइनस के हैं ना, तो माइनस का ही साइन लगेगा। दो बातें समझ में आ गई। तीसरी पे ध्यान देना, अगर एक नंबर प्लस का हो और एक नंबर माइनस का हो तो प्लस माइनस हो जाता है माइनस, यानी कि सब्ट्रैक्ट। अब इसी एग्जांपल को देखिए, सिक्स है, ये तो प्लस का है और माइनस का थ्री है, तो ये तो प्लस का नंबर है, ये माइनस का है, तो प्लस और माइनस हो गया माइनस, यानी कि सब्ट्रैक्ट, यानी इनको घटाना है। सिक्स में से थ्री माइनस करेंगे थ्री आएगा। अब बात आती है साइन किसका लगेगा, साइन उसका लगेगा जो बड़ा नंबर है। यहाँ पे जो सिक्स है ना ये बड़ा है और बड़े का साइन क्या है प्लस, तो ये आंसर प्लस का ही रहेगा। लेकिन अगर ऐसा होता कि ये जो सिक्स है ये माइनस का होता और ये थ्री प्लस का होता, ये यहां बता दूं मैं, वैसे ये तीसरी ही चीज़ है, ये आगे हो पीछे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। प्लस माइनस माइनस हो गया, अगर माइनस और प्लस है वो भी माइनस होगा, यानी कि वो भी सब्ट्रैक्ट होंगे। अब नंबर माइनस का पहले हो या बाद में हो, बात ये एक ही है। कहने का मतलब ये है एक प्लस का हो एक माइनस का हो तो फिर वो सब्ट्रैक्ट ही किए जाते हैं। मैंने एग्जाम्पल लिया, यहाँ पे ये माइनस का है और ये प्लस का है। अब इस केस में क्या है, प्लस और माइनस ये तो पता चल गया कि ये सब्ट्रैक्ट किए जाएंगे। बड़े में से छोटा माइनस होगा, सिक्स में से थ्री माइनस करेंगे तो थ्री आएगा। बात आती है साइन किसका लगेगा, तो साइन उसका लगेगा जो नंबर बड़ा है। यहाँ पे छः बड़ा है ना, तो बड़े का साइन लगेगा। बस ये चार चीजें आपको ध्यान में रखनी है। ये रूल्स हैं, ये रूल्स हैं कि जब नंबर आपके प्लस के होते हैं दोनों तो वो ऐड हो जाएंगे, माइनस के दोनों होंगे तो भी ऐड हो जाएंगे। लेकिन अगर एक नंबर प्लस का है और एक माइनस का है तो फिर वो सब्ट्रैक्ट होंगे, सब्ट्रैक्ट होंगे और जो साइन लगेगा, साइन लगेगा उसका जो नंबर बड़ा होता है। तो ये इस वीडियो का, इस introduction का लास्ट टॉपिक था। अब एक चीज़ और मैं इसमें आपको बता दूं, कभी-कभी दो साइन आपस में टकराते हैं। जब दो साइन आपस में टकराते हैं ना, तो वहां पे यही रूल लगता है। ये जो आपको यहाँ रूल्स बताए हैं ना, यही लगता है। जैसे कि सिक्स माइनस माइनस फोर, अब ये मैंने एक सब्ट्रैक्शन का एग्जाम्पल ले लिया है। सिक्स है और माइनस और माइनस फोर, तो सिक्स का तो सिक्स हो गया। अब माइनस और माइनस आपस में दो साइन टकरा रहे हैं, तो यहीं देखिए ये जो रूल यहाँ बताया ये ये है इसका भी, माइनस और माइनस टकराएंगे तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस और माइनस प्लस हो गया और ये फोर। अब सिक्स में फोर जोड़ेंगे तो टेन हो गया। एक और एग्जाम्पल समझिए, माइनस का थ्री प्लस माइनस टू, ये तो एक ही साइन है तो minus three as it is रहेगा। यहाँ पे दो साइन एक साथ आ रहे हैं, प्लस और माइनस, तो प्लस माइनस माइनस हो गया, ये रहा प्लस और माइनस माइनस, और नंबर टू का टू। अब ये साइन ठीक कर लिया मैंने, दो साइन का मैंने एक साइन कर लिया। अब यहाँ पे अपना फंक्शन लगाएंगे। फंक्शन का मतलब है कि ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो ये दोनों ही नंबर माइनस के हैं, जब दोनों माइनस के होते हैं तो वो ऐड हो जाते हैं, तो इनको हमें ऐड करना है। थ्री और टू माइनस का फाइव हो गया। तो ये जो रूल मैंने आपको बताए हैं ना, ये वाले, ये आपके इसमें भी काम आते हैं जब आपको नंबर्स दे रखे होते हैं ये पता करने के लिए कि ऐड होंगे कि सब्ट्रैक्ट होंगे। और यही रूल प्लस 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 हो जाएगा, माइनस माइनस भी प्लस हो जाएगा, और प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा। ये आपके यहाँ भी काम करते हैं। जब आपके दो साइन आपस में टकराते हैं ना, अगर सेम सेम साइन है तो भी प्लस हो जाएगा, अगर अलग अलग है, एक प्लस और एक माइनस है तो माइनस हो जाएगा। एक एग्जाम्पल और बता देता हूँ जहाँ पे दोनों साइन प्लस के होंगे, जैसे कि माइनस थ्री प्लस और ये फाइव।
अब ये तो माइनस का ही रहेगा क्योंकि ये आगे है, ये प्लस का फाइव है, ये बीच में प्लस है और ये ब्रैकेट के अंदर जो नंबर है ना ये प्लस का ही फाइव है, तो ये प्लस और ये प्लस दिख नहीं रहा लेकिन है प्लस, तो प्लस और प्लस प्लस ही रहेगा, और ये फाइव। अब यहाँ एक नंबर माइनस है और एक प्लस है, तो माइनस और प्लस माइनस होता है, यानी कि ये सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। फाइव में से थ्री माइनस करेंगे तो टू आएगा, और साइन किसका आएगा, जो नंबर बड़ा है, यहाँ पे बड़ा नंबर प्लस का है तो ये प्लस का टू होगा, प्लस लगाने की जरूरत होती नहीं है। बस ये इसका लास्ट टॉपिक था, इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस हैं, तो क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।